दिल्ली में एक बार फिर से हवा की गुणवत्ता दिन ब दिन बदतर होती जा रही है और ऐसे में दिल्ली सरकार के वादे और दावे तो कई सारे हैं, जैसे कि पर्यावरण मंत्री जो दिल्ली के हैं गोपाल राय, उन्होंने पिछले दिनों कहा था कि दिल्ली में एंटी डस्ट कैंपेन चलाया जा रहा है, जिसमें 13 विभागों की 523 टीमों का गठन किया गया है जो कि कंस्ट्रक्शन साइट पर जाएंगी और जो डस्ट कंट्रोल करने के जो 14 नियम हैं इनकी कार्यवाही सुनिश्चित करेंगी और जो कोई इसकी का, को, को नहीं मानता है जिस भी कंस्ट्रक्शन साइट पे, उस कंस्ट्रक्शन साइटों पे या कंपनियों पर जुर्माना जो है वो लगाया जाएगा। लेकिन इन सब के बावजूद दिल्ली की जो हवा है वो अभी भी खराब की श्रेणी में बनी हुई है, यानी एक्यूआई जो है वो दिल्ली का इस वक्त 200 के पार बना हुआ है और इसकी एक वजह इसमें से वो है जो धूल से उठने वाले प्रदूषण होते हैं। इस वक्त हम दिल्ली के महारानी बाग में इलाके में मौजूद हैं और यहाँ पर देखिए आप कि एक जो हाईवे है, फ्लाईओवर है, फ्लाईओवर का कंस्ट्रक्शन जो है वो यहाँ पर फिलहाल किया जा रहा है। लेकिन जो एंटी डस्ट कैंपेन की बात होती है या एंटी डस्ट जो जो तरीके होते हैं, जैसे कि सरकार की तरफ से बताया गया है कि स्मॉग गन जो है वो लगाई जानी चाहिए जहां पर कंस्ट्रक्शन होगा। इसके अलावा जो धूल से उठने वाली जो प्रदूषण है उसको बचाने के लिए जो मिट्टी है या फिर कंस्ट्रक्शन जो मटेरियल है उनके ऊपर कपड़े जो है वो रखे जाने जाने चाहिए। इसके अलावा पानी का जो छिड़काव है वो नियमित रूप से किया जाना चाहिए ताकि जो जो धूल है वो जो, जो आप इन्वायरमेंट है, जो वातावरण है उसमें ना फैले, उसमें ना घुले मिले, जिससे कि एक्यूआई की स्थिति जो है वो और गंभीर हो। तो मेरे सामने जो आप यहाँ कंस्ट्रक्शन साइट आप इस वक्त देख रहे हैं, तो यहाँ पर महारानी बाग इलाके में जो एक फ्लाईओवर है, फ्लाईओवर का निर्माण किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल है आप देखिए किस तरीके से ये खुले आसमान के नीचे यहाँ पर पड़े हुए हैं। इनके ऊपर किसी तरीके का कोई कपड़ा जो है वो नहीं रखा गया है। इसके अलावा कोई भी एंटी स्मॉग गन जो है वो यहाँ पर नहीं, दूर दूर तक जो है वो नहीं दिखाई दे रही है और ना ही जो कंस्ट्रक्शन मटीरियल है यहाँ पर, चाहे वो गिट्टी कह लें चाहे वो मिट्टी कह लें, इसके इनके ऊपर ना ही कोई पानी का छिड़काव भी जो है वो नहीं हो रहा है। इसके अलावा जो रोड रोलर हैं आप वो भी देख सकते हैं, जो क्रेन है उनसे काला धुआं जो है वो इस वक्त उनके जो वाहन है वो उनसे काला धुआं जो है वो साफ तौर पे यहाँ आसमान में उड़ता हुआ जो है वो दिखाई दे रहा है। और इसके इसके कैसे जो है ये धूल प्रदूषण का एक कारक बनते हैं, तो ये जो मिट्टी है आप देखिए यहाँ पर ये किस तरीके से मिट्टी यहाँ पर सड़कों के किनारे यहाँ पर पूरी जो है वो यहाँ पर बिखरी पड़ी हैं। और ये जो वेहिकुलर ट्रैफिक आप देख रहे हैं, जो सड़कों पर सरपट दौड़ती हुई गाड़ियाँ जो हैं वो अपने साथ इन धूल के कणों को, इन मिट्टी के कणों को उड़ा ले जाती हैं और फिर यही जो कण होते हैं मिट्टी के, ये वातावरण में मिलते हैं और फिर AQI जो है वो का जो इंडेक्स है वो बढ़ जाता है, हवा जो है वो और ज़्यादा जहरीली हो जाती है। तो हम एक बार हम और आगे चल करके हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि देखिए ये किस तरीके से ये पूरा जो है ये ये, ये जो जो, जो कंस्ट्रक्शन साइट है, ये कंस्ट्रक्शन साइट पूरी तरीके से यहाँ पर आ, मिट्टी है, मिट्टी धूल जो है वो पूरी तरह यहाँ पर जमी हुई है। और जब यहाँ से वाहनों का आवाजा की आवाजाही जब यहाँ से होती है तो फिर यही जो धूल और मिट्टी के जो कण हैं वो जो गा, गा, गाड़ी है, गाड़ियाँ होती हैं उनके साथ जो जो मिट्टी के कण हैं वो हवा में आ, मिल जाते हैं। अब जैसे देखिए यहाँ पर ये कंस्ट्रक्शन मटेरियल, यहाँ पर ये जो मिट्टी है यहाँ पर इसको खोद करके आ, निकाला गया है फ्लाईओवर के निर्माण के लिए, लेकिन इसी तरीके से खुले आसमान के नीचे इन इस मिट्टी को जो है वो यहाँ पर ऐसे ही छोड़ दिया गया है और आ, इसके ऊपर कोई भी कपड़ा जो है वो आ, नहीं डाला गया है, पानी का छिड़काव जो भी जो है वो इस पर नहीं हो रहा है। इसके अलावा मेरे पीछे आप वो भी देख सकते हैं जो मटीरियल आपको कंस्ट्रक्शन जो मटीरियल है वो भी यहाँ पर इसी तरीके से फैले हुए हैं, लेकिन इन पे किसी भी तरीके का कोई कपड़ा या फिर पानी का छिड़काव जो कि नियमित रूप से किया जाना चाहिए वो भी यहाँ पर नहीं हो रहा है। और इसी रास्ते से जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल जो ट्रक्स लेकर ट्रक लेकर के जाते हैं, बड़े-बड़े वाहन लेकर के जाते हैं, वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है आप देखिए, अगर मैं एक पैर मारूं तो फिर किस तरीके से यहाँ पर आ, आ, मिट्टी जो है वो उड़ रही है। और आप सोचिए कि जब यहाँ से अगर भारी वाहन जाएंगे तो फिर किस तरीके से यहाँ पर जो, जो धूल है वो किस तरीके से उड़ेगी। जब मेरे एक पैर मारने से इतनी धूल जो है वो ऊपर जा रही है तो फिर जब बड़े वाहनों के टायर इस जगह से, इस मिट्टी से गुजरेंगे तो फिर किस तरीके की धूल जो है वो इन्वायरमेंट में देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर ये, ये गिट्टियाँ हैं, ये गिट्टियाँ हैं और गिट्टियों के ऊपर भी देखिए आप, ये, ये धूल जो है वो किस तरीके से यहाँ पर जमी हुई है, जिससे साफ पता चल रहा है कि यहाँ पर पानी का छिड़काव जो है जो कि एंटी डस्ट कैंपेन के तहत जो कि ज़रूरी है और डिमोलिश जो साइट है, कंस्ट्रक्शन साइट है, वहाँ पर जो है वो ये होना चाहिए, लेकिन इसके बावजूद इन नियमों की अनदेखी जो है वो यहाँ पर किया जा की जा रही है और नियमों को ताक पर रख करके यहाँ पर जो ये जो कंस्ट्रक्शन साइट है यहाँ पर फ्लाईओवर का निर्माण तो किया जा रहा है, लेकिन जो चीज़ ज़रूरी है, जो चाहे वो स्मॉग गन हो गए या फिर पानी का जो नियमित छिड़काव हो गया इन कंस्ट्रक्शन मटेरियल पर, वो यहाँ पर महारानी बाग इलाके में इस फ्लाईओवर का जो निर्माण हो रहा है वहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। कैमरा पर्सन रवीश पांडे के साथ Ahmed Bilal, ABP news, Delhi.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.